हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है सुनीता। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ एक नेचुरल फेशियल शेयर करने वाली हूँ, जो कि हम करेंगे दही से। दो स्टेप का फेशियल है, 10 मिनट में हो जाता है और रिज़ल्ट आपके सामने होगा। तो फ्रेंड, ये बहुत ही नेचुरल और बहुत ही अच्छा फेशियल है। ये सभी स्किन टाइप को बहुत अच्छे से सूट करता है, खास करके जिनकी स्किन सेंसिटिव है तो उनके लिए भी ये फेशियल बहुत ही अच्छी तरह से वर्क करेगा। और जब भी आपको कहीं जाना है या फिर आपको लग रहा है कि आपकी स्किन डल है, सिर्फ 10 मिनट आपको लगेंगे, आप इस फेशियल को करके अपनी स्किन को एकदम से ग्लोई कर सकते हो। तो चलिए जल्दी से आज के फेशियल को शुरू कर लेते हैं। पर शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, बस एक रिक्वेस्ट है आपसे, अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब के आगे जो छोटू सा बेल बटन है उसे ज़रूर प्रेस कीजिएगा, तभी आपको मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिल पाएगी। तो इस फेशियल का जो फर्स्ट स्टेप है उसमें ही हम क्लींजिंग और स्क्रबिंग दोनों एक साथ करेंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया है दही। तो दही बहुत अच्छे से हमारी स्किन को नेचुरल क्लींस करता है। तो यहाँ पे अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है तो आप ओट्स को यूज़ कीजिए। ओट्स बहुत अच्छे से हमारी जो स्किन पर डेड सेल को रिमूव कर देता है, हमारी स्किन को ब्राइट करता है, स्किन को लाइट करता है। और जो ओट्स है वो बेस्ट है सेंसिटिव स्किन के लिए। तो आप इसका पाउडर बनाकर आप इसको यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो आप राइस फ्लावर को ले लीजिए। राइस फ्लावर आपको ऐसा लेना है कि उसमें बिल्कुल भी ज़्यादा मोटे पीसेस ना हो। अगर आप मोटे पीसेस लोगे तो आपके स्किन के ऊपर रैशेस पड़ सकते हैं। बिल्कुल जेंटली मैं आपको यहाँ पे थोड़ा सा करके दिखा रही हूँ कि थोड़ा सा कि हमारी स्किन के ऊपर जेंटली सा ये स्क्रब करे, थोड़ा सा दरदरा होना चाहिए, बिल्कुल जेंटली कि हमारी स्किन के ऊपर रैशेस ना पड़े, क्योंकि स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है। तो यहाँ पे मैंने दही में 1 टेबलस्पून दही में हाफ़ टी स्पून डाला था राइस फ्लावर का, और उसमें मैंने हाफ़ टी स्पून डाला है हनी का। तीनों चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। मिक्स करने के बाद ये क्रीम की शेप में आ गया है। तो इससे हमारी फेस को अच्छी तरह से मैं क्लीन कर लूँगी, क्लींजिंग भी हो जाएगी और स्क्रबिंग भी हो जाएगी। ये बहुत माइल्ड सा स्क्रब है, आप इसको वीक में 2 से 3 बार यूज़ कर सकते हैं, इंस्टेंट ग्लो देगा। तो इसको बिल्कुल धीरे धीरे आराम से 2 से 3 मिनट तक अच्छी तरह से मसाज कर लीजिए, उसके बाद फेस को वॉश कर लीजिए, रिज़ल्ट आपके सामने आपको मिलेगा। तो फ्रेंड्स, आप इस फेशियल को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो जो इसका सेकंड स्टेप है वो है मसाज और पैक एक साथ। तो यहाँ पे मैंने लिया है दही और यहाँ पे मैंने बीट रूट को ग्रेट कर लिया है। बीट रूट का जूस नहीं लेना है, स्किन के साथ लेना है। और साथ में यहाँ पे मैं लूँगी हाफ टेबल स्पून मुल्तानी मिट्टी का और इसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा रोज़ वाटर और सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करके फेस के ऊपर लगा लेना है। नेक के ऊपर भी लगा सकते हैं। और इसको 2 मिनट के लिए मसाज देनी है। 2 मिनट के बाद इसको छोड़ दे, जब ये 80% सूख जाए तब इसको जो है नॉर्मल पानी से वॉश कर लीजिए। तो आप देखोगे आपकी स्किन पर इंस्टेंट ग्लो आएगा, आपकी स्किन वाइट हो जाएगी, स्किन के ऊपर टैन दूर होगी, दाग धब्बे भी धीरे धीरे दूर होंगे। जो हमने बीट रूट इसमें डाला है वो बहुत अच्छे से वर्क करता है, स्किन को बहुत अच्छे से ग्लो का काम देता है। तो देखिए इसके बाद मैंने इसको वॉश कर लिया है, आप स्किन पर ग्लो देख सकते हैं। तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Take care, bye bye.